साल से ऊपर की जितनी महिलाएं हैं, अगर उनका बैंक अकाउंट नहीं है तो बैंक अकाउंट खुलवा लें। सरकार बनने के बाद हर महिला के अकाउंट में हर महीने एक एक हजार रुपये डाला करेंगे। ये लोग इस पे भी मेरे को खूब गालियां देते हैं, कहते हैं महिलाओं को पैसे देने की क्या जरूरत है। दोस्तों, आपको भी पता होगा, बहुत सारे लोग मैं देख रहा हूं बहुत गरीब परिवारों के हैं। कई ऐसी बेटियां हैं, पैसे की कमी के कारण उनकी पढ़ाई छूट जाती है। कॉलेज के पैसे देने के नहीं है पिताजी के पास, बस का किराया देने के लिए नहीं है पिताजी के पास। अगर उस बेटी के जेब में हजार रुपए जाएंगे तो वो अपनी पढ़ाई पूरी कर लेगी। कर लेगी कि नहीं कर लेगी? कितनी ऐसी बहनें हैं, महंगाई की वजह से वो अपने बच्चों को दूध नहीं पिला पाती, वो अपने बच्चों को सब्जी नहीं खिला पाती, वो अपने बच्चों को ठीक से पढ़ा नहीं पाती। ऐसी बहन की जेब में हजार रुपए जाएंगे तो उस, वो अपने बच्चों को ठीक से पाल सकती है कि नहीं पाल सकती? तो हजार हजार रुपए हर महिला को हम उसके अकाउंट में देंगे। मैं सभी महिलाओं को कहना चाहता हूं, હવે તમારે ચિંતા કરવાની જરૂરી નથી, તમારો ભાઈ આવી ગયો છે। दिल्ली में हमने सरकारी स्कूल बहुत शानदार कर दिए। सरकारी स्कूलों में गरीबों के बच्चे पढ़ते हैं, जिनके पास पैसे नहीं होते वो बच्चे अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में भेजता है। पहले दिल्ली के सरकारी स्कूलों की बहुत बुरी हालत थी, जैसे गुजरात के सरकारी स्कूलों की बुरी हालत है। सड़ छतें टूटी पड़ी थी, दीवारें टूटी पड़ी थी, सरकारी स्कूलों का बहुत बुरा हाल था पहले। दिल्ली में आज हमने सरकारी स्कूल इतने शानदार, इतने शानदार बना दिए। अब एक ही डेस्क पे जज का बच्चा, आईएएस अफसर का बच्चा और रिक्शे वाले का बच्चा एक साथ बैठ के पढ़ते हैं। अब मजदूर का बच्चा इंजीनियर बन रहा है, रिक्शे वाले का बच्चा डॉक्टर बन रहा है, किसान का बच्चा वकील बन रहा है। गरीबों के बच्चे अब शानदार नौकरियां मिल रही हैं उन बच्चों को। ऐसे ही तो अपना भारत आगे बढ़ेगा जब अच्छी पढ़ाई बच्चों को मिलेगी, गरीबों के बच्चों को अच्छी पढ़ाई मिलेगी। गुजरात के अंदर भी शिक्षा अच्छी करेंगे, गुजरात के भी सारे सरकारी स्कूल ठीक करेंगे। गुजरात के अंदर खूब सारे नए सरकारी स्कूल खोलने हैं और इतनी अच्छी व्यवस्था कर देंगे। दिल्ली में अब प्राइवेट स्कूलों के बच्चे अपने नाम कटा कटा के सरकारी स्कूल में भर्ती करा रहे हैं। गुजरात में इतने अच्छे कर देंगे स्कूल कि आपको अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल भेजने की जरूरत नहीं है, सरकारी स्कूल भेजेंगे सारे जने। लेकिन अगर फिर भी जो लोग प्राइवेट स्कूल में भेजना चाहें, अभी मेरे को पता चला है प्राइवेट स्कूल वालों ने गुंडागर्दी मचा रखी है।
कभी भी फीस बढ़ा देते हैं, ऊट पटांग फीस लेते हैं, ये प्राइवेट स्कूल वालों को ठीक करेंगे। दिल्ली में सात साल से प्राइवेट स्कूल वालों को हमने मनमानी फीस नहीं बढ़ाने दी। गुजरात में भी इनकी फीस बढ़ाने को रोकेंगे और प्राइवेट स्कूल वालों को ठीक करेंगे। लेकिन मेरी आपको गारंटी है, सरकारी स्कूल इतने शानदार कर देंगे कि आप प्राइवेट स्कूल को भूल जाओगे। सारे लोग अपने अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल से निकाल के सरकारी स्कूल में भर्ती कराओगे। दिल्ली में हमने एक काम और किया। आज अगर अपने घर में कोई बीमार हो जाए, दिल्ली में हमने एक काम और किया। आज अगर अपने घर में कोई बीमार हो जाए और थोड़ी सी बड़ी बीमारी हो जाए, घर के जेवर बिक जाते हैं, घर की जमीन बिक जाती है, सब कुछ बिक जाता है, और फिर भी पता नहीं आदमी बचता है नहीं बचता। सरकारी अस्पतालों का हाल बुरा है, ना दवाइयाँ मिलती हैं, ना टेस्ट होते हैं, ना मशीनें काम करती हैं। पहले दिल्ली में भी यही हाल था। दिल्ली में हर गांव के अंदर, हर मोहल्ले के अंदर हमने मोहल्ला क्लिनिक खोल दिए, एक एमबीबीएस डॉक्टर बिठा दिया, सारी दवाइयां फ्री, सारे टेस्ट फ्री, सारा इलाज मुफ्त। बड़ी बीमारी हो तो बड़े-बड़े सरकारी नए खूब सारे अस्पताल बना दिए, शानदार अस्पताल, प्राइवेट से भी ज्यादा अच्छे अस्पताल। अब हमने दिल्ली के अंदर दिल्ली की दो करोड़ जनता का हर आदमी का इलाज हमने मुफ्त कर दिया, चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो। गुजरात के अंदर होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? गुजरात में भी करेंगे, खूब सारे नए सरकारी अस्पताल खोलेंगे। हर गांव के अंदर मैंने पूरा हिसाब लगाया है, गुजरात में बीस हजार मोहल्ला क्लिनिक खोलेंगे गांव के अंदर। आपका सारा इलाज मुफ्त होगा। भगवान ना करे आपके घर में कोई बीमार हो, लेकिन अगर आपके घर में कोई बीमार होता है, चिंता मत करना, आपका बेटा आपका इलाज कराएगा। मेरे को राजनीति करनी नहीं आती, मेरे को गुंडागर्दी करनी नहीं आती, मेरे को भ्रष्टाचार करना नहीं आता, मेरे को स्कूल बनाने आते हैं, मेरे को अस्पताल बनाने आते हैं। अगर गुंडागर्दी चाहिए उन लोगों को वोट दे देना, सत्ताईस साल से देते आए हो। भ्रष्टाचार चाहिए, लफंगई चाहिए, उनको वोट दे देना। अपने बच्चों के लिए स्कूल बनवाने हो, अपने परिवार के लिए अस्पताल बनवाने हो तो मेरे पास आ जाना, मैं बनवा दूंगा। मेरे पास कुछ नहीं है, मैं एक आम आदमी हूं। हमारी पार्टी के पास कुछ नहीं है। भगवंत मान।